हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग class 10 Quadratic Equation के एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं जो Board Exam में अक्सर पूछा जाता है। क्वेश्चन में कह रहा है solve x plus three by x plus two equal to three x minus seven by two x minus three. ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, Cross multiplication करते हैं। मतलब आपको क्रॉस जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो x प्लस थ्री को हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे और x प्लस टू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे। तो हम लोग कैसे लिखेंगे, x प्लस थ्री है इधर, इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा आपका ये two x minus three equal to बीच में है तो आप लिख दीजिए, और x प्लस टू ये मल्टीप्लाई होगा किससे, थ्री एक्स माइनस सेवन से। ठीक है, अभी आप जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये x एक बार इससे मल्टीप्लाई होगा, फिर आपका इससे मल्टीप्लाई होगा, फिर ये थ्री आपका इससे मल्टीप्लाई होगा, फिर थ्री ऐसे। सिमिलर, सिमिलरली ये x इससे मल्टीप्लाई होगा, फिर आपका सेवन से, फिर ये टू इससे होगा और ये टू फिर सेवन से होगा। इस तरीके से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो आप क्या क्या लिखोगे, x इंटू टू एक्स क्या हो जाएगा, two x square, x into minus three क्या हो जाएगा, minus three x, plus plus three into plus two x क्या हो जाएगा, प्लस सिक्स एक्स, प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन। ठीक है, राइट हैंड साइड को देखते हैं, x इंटू थ्री एक्स क्या हो जाएगा, three x square, x into minus seven x क्या हो जाएगा, minus seven x, sorry x into minus seven minus seven x. Two को आप करते हैं, टू इंटू थ्री एक्स क्या हो जाएगा, प्लस सिक्स एक्स, और two into minus seven minus fourteen. ठीक है, अभी हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा और सिंप्लीफाई कीजिए तो आपका हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस, देखिए minus three x plus six x है, बड़ा कौन है, प्लस सिक्स, तो आपका यहाँ जाएगा प्लस और प्लस माइनस माइनस हो जाएगा तो three x minus nine. Right hand side में आपका आ जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर वैसे ही रह जाएगा, ये माइनस सेवन जो है वो सिक्स से बड़ा है, सेवन सिक्स से बड़ा है तो साइन किसका रहेगा, माइनस का, तो माइनस सेवन एक्स और प्लस सिक्स एक्स क्या होता है, एक्स माइनस फोर्टीन। ठीक है, अभी इस सारे टर्म्स को राइट हैंड साइड से आप लेफ्ट हैंड साइड में ले आओ, तो आप जैसे ही लाओगे ये प्लस है, ये इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ये माइनस है, ये इधर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ये माइनस है, ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो आपका क्या बन जाएगा, आप लिख सकते हो two x square plus three x minus nine minus three x square plus x plus fourteen और राइट हैंड साइड में क्या बच जाएगा आपका जीरो। ठीक है, अभी आप जब टू एक्स स्क्वायर और माइनस थ्री स्क्वायर को ऑपरेशन करोगे तो आपका क्या हो जाएगा, आपका आ जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर। ठीक है, थ्री एक्स और एक्स क्या हो जाएगा आपका plus four x, minus nine और प्लस फोर्टीन आपको देगा plus five equal to zero. ठीक है, इसको हम लोग मिडिल टर्म ब्रेक से बना सकते हैं। तो देखो आप मिडिल टर्म ब्रेक में इसका कोएफिशिएंट क्या है, माइनस वन और ये फाइव, मतलब आपको फाइव का फैक्टराइजेशन करके फोर लाना है। तो आप इसको रीराइट कर सकते हो minus x square plus five x minus x plus five equal to zero. ठीक है, अभी इन दोनों में आप माइनस एक्स कॉमन ले लीजिए, तो आप माइनस एक्स जब कॉमन लोगे तो इसमें क्या बच जाएगा, माइनस एक्स बाहर चला गया, एक एक्स बच जाएगा। माइनस आपने कॉमन लिया है तो ये साइन को चेंज कर देगा तो ये हो जाएगा माइनस, और फाइव एक्स में से एक्स आपका बाहर चला गया है तो क्या बचेगा, सिर्फ फाइव बचेगा। सिमिलरली माइनस इन दोनों में वन हम लोग कॉमन लेते हैं, तो वन आप कॉमन लोगे तो आपका क्या बच जाएगा, माइनस एक्स में माइनस वन आपने कॉमन ले लिया तो एक्स ही बच जाएगा, और माइनस आपने कॉमन लिया है तो ये प्लस को क्या कर देगा, माइनस कर देगा, x minus five equal to zero. यहाँ से आपका आ जाएगा माइनस एक्स माइनस वन और x minus five equal to zero. इसको आप लिख सकते हो minus x minus one equal to zero या x minus five equal to zero. यहाँ से आ जाएगा minus x equal to one, ये इधर जाके प्लस हो जाएगा जो देगा x equal to minus one. तो एक्स का एक वैल्यू आ गया आपका, कितना आ गया, माइनस वन। यहाँ से आ जाएगा एक्स इक्वल टू फाइव, तो आपका एक्स इक्वल टू फाइव और x equal to minus one ये सॉल्यूशन है इस गिवन Quadratic equation का। इसी तरीके से कैसा भी आपको Quadratic equation का क्वेश्चन आएगा इस टाइप का तो आप इजीली बना सकते हो। Thank you so much.